Hello and welcome to Global Academy. इस वीडियो में हम Indian National Movement डिस्कस करने जा रहे हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट ये जो टॉपिक है बहुत वास्ट भी है और लेंथी भी है। अगर हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करने बैठेंगे तो मिनिमम ट्वेंटी आवर्स की वीडियो भी इसमें कम पड़ जाएगी। But as you know majority of students इतना डिटेल में पढ़ना नहीं चाहते और जो स्टूडेंट्स पढ़ना भी चाहते हैं उनके पास टाइम नहीं होता है। तो इसलिए मैंने एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इंपॉर्टेंट Events हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उनको पॉइंट आउट करके एक आ, कुछ नोट्स कंपाइल किए हैं और आपके लिए एक शॉर्ट वीडियो तैयार की है। I hope आपको इससे इससे काफ़ी बेनिफिट होगा। सो ये जो टॉपिक होगा इसको हम दो हेडिंग्स के अंदर डिस्कस करेंगे। एक तो आ, होगा significant events related to the important governor general and viceroy of India. जो भी इंडिया में गवर्नर जनरल एंड वाइसराय रहे हैं उनसे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, इंपॉर्टेंट Events हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। और दूसरा हम टाइमलाइन के अकॉर्डिंग डिस्कस करेंगे कि कौन से ईयर में या कौन से टाइम पीरियड में कौन कौन से इंपॉर्टेंट Events हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। जो भी नए व्यूअर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। सो स्टार्ट करते हैं important events related to governor general and viceroys of India. So India पे जो सबसे पहले कंट्रोल था किसी कंट्री ने नहीं किया था, बट एक कंपनी थी जो इंडिया में बिजनेस करने आई थी, उसका नाम था ईस्ट इंडिया कंपनी। और इन्होंने अपना कंट्रोल यहाँ सबसे पहले शुरू किया इन बंगाल। सबसे पहले इस ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो बिजनेस करने इंडिया आई थी इन्होंने बंगाल पे कंट्रोल किया और इसने इन्होंने इस बंगाल को कंट्रोल किया through a post name governor general of Bengal. तो सबसे पहले उन्होंने बंगाल पे कब्जा किया और उसको रूल करने लगे through governor general of Bengal. और जो first governor general of Bengal था वो था रॉबर्ट क्लाइव। और उसके अलावा बंगाल के अलावा जो बाकी की प्रेसिडेंसीज थी जैसे बम्बई हो गया, मद्रास हो गया, उनके अपने गवर्नर्स थे। But after passing the regulating act 1773 जो पोस्ट थी गवर्नर ऑफ बंगाल इसको कन्वर्ट किया गया into governor general of Bengal. जो और first governor general of Bengal थे वो थे Warren Hasting. So Warren Hasting he was the first governor general of Bengal and also a last governor of Bengal. और इस एक्ट के थ्रू ही जो इंडिपेंडेंट प्रेसिडेंसीज थी पहले बम्बई एंड मद्रास, इनको भी अब गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के अंडर किया गया। तो अब शुरू हुआ गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का रोल। और गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल ये रूल 1883 तक चलता रहा।
उसके बाद by charter act of 1830 through 1833 जो पोस्ट थी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की, इसको भी कन्वर्ट किया गया into governor general of India. और जो first governor general of India थे वो बने अब William Bentinck. So William Bentinck ये last governor general of Bengal थे and first governor general of India, ये आप नोट कर सकते हैं। और उसके बाद, उसके अलावा जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, ये पोस्ट जो थी ये सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए बनाई गई थी, बट इनको रिपोर्ट करना पड़ता था to the court of directors of East India Company. So governor general of India ये पोस्ट रही 1858 से लेकर, सॉरी, 1850, 1833 से लेकर 1858 तक, यानी लगभग 25 इयर्स तक। उसके बाद 1857 में रिवोल्ट हुआ इंडिया के अंदर और जो कंपनी थी, ये जो कंपनी का रोल अभी तक चल रहा था इंडिया के अंदर, उसको एबॉलिश किया गया। अब ब्रिटिश क्राउन ने डायरेक्ट अपना कंट्रोल इंडिया के ऊपर कर लिया। India came now under the direct control of British crown. तो उसके बाद ब्रिटिश रोल एंड हुआ। अब 1858 से यहाँ शुरू होता है ब्रिटिश राज। उसके बाद जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 था, इसको ये पास किया गया। तो इस एक्ट के थ्रू जो पोस्ट थी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की, इसको चेंज किया गया बाय वाइसराय ऑफ इंडिया। अब फिफ्टीन, 1858 के बाद अब यहाँ इंडिया के ऊपर कंट्रोल किया गया by through viceroy of India. और जो वाइसराय था इसको अपॉइंट करता था डायरेक्टली ब्रिटिश गवर्नमेंट। और इंडिया के जो फर्स्ट वाइसराय बने वो बने Lord Canning. So Lord Canning he was the first viceroy of India and lord last governor general of India. ये आप पॉइंट नोट करें, last, last governor general of India and first viceroy of India ये थे लॉर्ड कैनिंग। और यहाँ से अब वाइसराय का रोल शुरू होता है और इसी टाइम पीरियड से हमारी Indian national movement भी शुरू होती है। सो, अब हमारा जो फर्स्ट पोर्शन होगा, ये जितने भी वाइसराइज रहे हैं फ्रॉम 1856 से लेकर 1947 तक, इन वाइसराइज के टाइम पीरियड में जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं उनको हम पहले डिस्कस करेंगे। उसके बाद फिर टाइम लाइन के अकॉर्डिंग भी कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो वाइसराय ऑफ इंडिया थे ड्यूरिंग Indian National Movement वो थे लॉर्ड कैनिंग। ये वाइसराय रहे 1856 टू 1856 टू 1862। तो लॉर्ड कैनिंग ये last governor general of India थे एंड फर्स्ट वाइसराय, जैसे मैंने पहले भी आपको कहा। उसके बाद इन्होंने विड्रा किया था doctor, doctrine of lapse. Lord Canning से पहले governor general of India Lord Dalhousie थे, तो उन्होंने एक एक्ट पास किया था जिसको कहा जाता है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स।
तो इस डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को विड्रा किया लॉर्ड कैनिंग ने। So doctrine of lapse was withdrawn by Lord Canning. उसके अलावा रिवोल्ट ऑफ 1857 ये भी शुरू हुआ इसी टाइम पीरियड में। Mutiny took place. Indian Penal Code 1860 it was passed. Then they passed the act 1858 which ended the role of East Indian Company. उसके बाद एक एक्ट पास किया गया इसी टाइम पीरियड के अंदर लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में, जिसके थ्रू ईस्ट इंडियन कंपनी का रोल खत्म हुआ। उसके अलावा University of Calcutta, Bombay and Madras इनको एस्टेब्लिश किया गया था इन 1857। देन उनके बाद जो नेक्स्ट वाइसराय थे इंडिया के वो थे लॉर्ड इल्गिन। इनका टाइम पीरियड रहा है 1862 में और इन इसके इन इसके टाइम पीरियड में वहाबी मूवमेंट शुरू हुई थी। ये एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है इस टाइम पीरियड में। देन लॉर्ड जॉन लॉरेंस, इनका टाइम पीरियड रहा है 1864 टू 1869। भूटान वार भी इसी टाइम पीरियड में हुआ इन 1865। Then establishment of high courts at Calcutta, Bombay and Madras in 1865। Next थे लॉर्ड लिटन, 1876 टू 1880 तक इनका टाइम पीरियड है। वर्निकुलर प्रेस एक्ट इस टाइम पीरियड में पास किया गया। आर्म्स एक्ट पास हुआ इसी टाइम पीरियड में 1878 में। सेकंड अफगान वार इसी टाइम पीरियड में हुआ between 1870 to 1880। Then Queen Victoria, इन्होंने इसी टाइम पीरियड में एज्यूम किया था टाइटल ऑफ कैसर हिंद और queen empress of India. Then उनके बाद आगे लॉर्ड रिपन 1880 टू 1884, जो पिछले वाइसराय के टाइम पीरियड में वर्निकुलर प्रेस एक्ट बना था तो उसको रिपील किया गया इन 1882। Then next first factory act 1882 1881 में बना। Then government resolution of local self governance ये बिल भी पास हुआ इन 1882। Then Ilbert bill controversy ये भी 1883 से 1884 तक रहा। Then Hunter commission on education, तो ये Hunter commission of on education ये 1882 में इसी टाइम पीरियड में बना। ये सारे इवेंट्स आपको याद रखने हैं और इनको रिलेट करना है वेरियस वाइसराइज के साथ, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। आपसे पूछा जाएगा जैसे लॉर्ड लैंड या फैक्ट्री एक्ट ये किस टाइम पीरियड में बना था, तो आपको वहाँ दिए होंगे वेरियस वाइसराइज के नाम और आपने उनको टिक करना होगा। सो इसलिए आपको जो भी वाइसराइज हैं उनसे रिलेटेड जो इवेंट्स हैं उनको रिलेट करके ये याद रखने हैं इवेंट्स। अब नेक्स्ट हो गए लॉर्ड डफरिन 1884 टू 1888। थर्ड बर्मीज वार इसी टाइम पीरियड में हुआ। Establishment of Indian National Congress in 1885। तो ये कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जब बनी थी तो उस वक्त इंडिया के वाइसराय कौन थे, तो वो थे लॉर्ड डफरिन। तो उसके बाद नेक्स्ट हो गए लॉर्ड लैंसडाउन, ये आगे भी रिपीट हो गए, इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। लॉर्ड लैंसडोन 1888 टू 1894 इनका टाइम पीरियड है। फैक्ट्री एक्ट 1891 बना, इंडियन काउंसिल एक्ट इसी टाइम पीरियड में बना 1892, and setting up of Durand commission 1893। Then next हो आए इनके बाद लॉर्ड कर्जन, इनका टाइम पीरियड रहा बिटवीन 1899 टू 1809। तो इन्होंने अपॉइंटमेंट की थी police commission, appointment of police commission in 1902, then appointment of universities commission 1902, Indian university act भी इसी टाइम पीरियड में बना 1904 में, एंड पार्टीशन ऑफ बंगाल भी इसी टाइम पीरियड में हुआ 1905 में। सो ये सारे इवेंट्स आप नोट कर लें। नेक्स्ट उनके बाद आए फिर लॉर्ड मिंटो टू 1905 टू 1910, स्वदेशी मूवमेंट 1905 टू 11 इसी टाइम पीरियड में रही। Then Surat split of Congress इसी टाइम पीरियड में हुआ इन 1907 में। Establishment of Muslim League 1906, then Morley Minto reforms ये भी इसी टाइम पीरियड में हुआ था इन 1909। सो ये है important events during Lord Minto viceroy. Next उनके बाद है लॉर्ड हार्डिंग टू 1910 टू 1916। तो annulment of partition of Bengal 1911 में, then transfer of capital from Calcutta to Delhi. अभी तक कैपिटल uh, कलकत्ता में होती थी, बट 1911 में कैपिटल को चेंज किया गया from Calcutta to Delhi. So 1911 में ये कैपिटल आई थी दिल्ली में during the time period of Lord Hardinge. Then establishment of Hindu Mahasabha 1915 में। Then next viceroy Lord Chelmsford 1916 to 1921, Lucknow pact 1916 में हुआ इसी टाइम पीरियड में। Champaran Satyagraha 1917, then Montagu August declaration 1917, government of India act 1919, then Rowlatt act 1919 और जलियांवाला बाग जो मैसेकर हुआ था, जो हादसा हुआ था जलियांवाला बाग का 1919 में, उस वक्त भी वाइसराय थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। उसके बाद launch of non cooperation movement and Khilafat movement ये भी इसी टाइम पीरियड में हुई। Then Lord Reading 1921 to 1926, Chaura Chauri incident 1992 में हुआ। Withdrawal of non cooperation movement, non cooperation movement जो शुरू की गई थी उसको विड्रॉ किया गया 1992 में, 1922 में। Then establishment of Swaraj party in 1922, then Kakori train robbery 1925 में हुई, तो उस वक्त लॉर्ड रीडिंग, लॉर्ड रीडिंग थे इंडिया के viceroy. Then next viceroy Lord Irwin 1926 to 1931, Simon commission to India आए थे 1927 में। देन नेहरू रिपोर्ट 1928 में बनी। देन दीपावली डिक्लेरेशन हुई 1929 में। लाहौर सेशन ऑफ कांग्रेस या जिसको uh, पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन इसमें पास किया गया था 1929 में। Then Dandi march and civil disobedience movement 1930 में ये इवेंट्स हुए during the viceroy of Lord Irwin. Then first round table conference 1930 में हुई at the time period of Lord Irwin और गांधी इरविन पैक्ट 1931। सो गांधी इरविन का जो पैक्ट 1931 में हुआ था, सो उस वक्त वाइसराय थे लॉर्ड इरविन। Then Lord Irwin के बाद आए लॉर्ड विलिंगटन 1931 टू 1936। कम्युनल अवार्ड ये बिल बना 1932 में। Second and third round table conferences हुई थी 1932 में। Then Poona pact 1932 में ये हुआ था। Then government of India act of 1935, तो ये एक्ट भी बना था लॉर्ड विलिंग के टाइम पीरियड में। Then next Lord Linlithgow, Lord Linlithgow 1836 to 1954। So इस टाइम पीरियड में जो इंपॉर्टेंट Events हुए वो एक तो resignation of the Congress ministries, various Congress ministers ने रिजाइन किया था after the outbreak of Second World War in 1939 during the time period of Lord Linlithgow. Then Tripura crisis and formation of Forward Bloc 1939, Lahore resolution of Muslim League, demand for a separate state for Muslims in 1940। ये Events भी आपको याद करना है, ये डेट्स भी आपको याद करनी है और इस टाइम पीरियड को रिलेट करके आपने इन वाइसराइज के नाम भी याद रखने हैं। बस इसी आ, इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। Then next formation of Indian National Army 1941, Cripps Mission 1942 and Quit India Movement 1942। ये क्विट इंडिया मूवमेंट रेजोल्यूशन पास किया गया था 1942 में, तो उस वक्त भी जो वाइसराय थे वो थे लॉर्ड लिनलिथगो। Then उसके बाद आए लॉर्ड वावल 1944 टू 1947। सो इनके टाइम पीरियड में एक तो वावल प्लान बना एंड द शिमला कॉन्फ्रेंस 1942 में, then cabinet mission in 1946, direct action plan 1946 में, then announcement of end of British rule in India by Clement Attlee. Attlee जो उस वक्त ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, तो उन्होंने 1947 में अनाउंसमेंट की थी end of British rule during the time period of Lord Wavell. उसके बाद आते हैं लॉर्ड माउंटबेटन, जो इंडिया जो ब्रिटिश इंडिया के लॉर्ड लास्ट वाइसराय थे 1947 टू 1948। जून थर्ड प्लान 1947 में बना। Radcliffe commission 1947, India's independence act fifteen August 1947, India की इंडिपेंडेंस इसी टाइम पीरियड में हुई। Then Chakravarti Rajagopalachari 1948 and 1950, then last governor general of India भी। उसके बाद ये जो लॉर्ड माउंटबेटन थे ये इंडिया के लास्ट वाइसराय थे और बाद में जब इंडिया आज़ाद हुआ तो इन्हीं को first governor general of India independent India भी बनाया गया।
First governor general of India भी यही रहे और बाद में last governor general of India भी यही रहे। उसके बाद इस टाइटल को भी अबॉलिश किया गया, it was permanently abolished in 1950। So ये थे important events related to various viceroys. अब हम आते हैं टाइमलाइन पर कि कौन से टाइम पीरियड में कौन कौन से इंपॉर्टेंट Events हुए वो आपको नोट करने हैं। तो सबसे पहले रिवोल्ट ऑफ 1857, 1857 में अब कौन कौन से Events हुए वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले, अ, सबसे पहले रिवोल्ट 1857 के बारे में पहले डिस्कस करते हैं कि ये शुरू क्यों हुआ, इसके क्या काज थे, पॉलिटिकल काज क्या थे। उसके बाद फिर हम अपने इंपॉर्टेंट Events के ऊपर आते हैं कि ये जो Indian National Movement थी इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी। तो ये जो रिवोल्ट 1857 था ये शुरू हुआ था मेरठ से ऑन टेंथ मई 1857 को। इसमें जो वेरियस इसके काज बताए जाते हैं, जैसे पॉलिटिकल काज इसमें बताया जाता है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के बारे में। अब ये डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये क्या था। ब्रिटिश के, अ, रूल के, ज-, जब ब्रिटिश रूल था इंडिया में तो उस टाइम पीरियड में अभी भी वेरियस स्टेट्स के ऊपर इंडियन गवर्नर्स थे। उसके बाद क्या हुआ, ये जो ब्रिटिशर्स थे उनने एक, अ, कानून बनाया डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स कि, अ, जिन जिन स्टेट्स के ऊपर ब्रिट-, या इंडियन गवर्नर्स हैं, अगर उनके उस गवर्नर के बाद जो इंडियन गवर्नर है अगर उसका अपना बेटा है तो वो उसके बाद उस पर्टिकुलर स्टेट पर रूल कर सकता है। और अगर उसका अपना बेटा नहीं है, अगर उसने कोई एडॉप्टेड सन है उसका कोई, तो वो एडॉप्टेड सन अब उस पर्टिकुलर स्टेट के ऊपर रूल नहीं कर सकता है। वो स्टेट, अ, उस पर्टिकुलर गवर्नर के मरने के बाद डायरेक्टली अब वो ब्रिटिशर्स के कंट्रोल के अंडर आ जाएगी। तो यही था डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। ये भी एक काज बना था, अ, इमीडिएट काज बना था रिवोल्ट ऑफ 1857। उसके बाद इकोनॉमिक काज थे कुछ, जैसे heavy taxation, eviction, discriminatory tariff, tariff policy against Indian products, then destruction of Indian handicrafts that hits the events, then peasants, artisans and small zamindars. उसके बाद, अ, ग्रेवियंसेस ऑफ सिपाहीज, जैसे introduction of Enfield rifle, Enfield rifle को इंट्रोड्यूस किया गया और उसके ऊपर एक कार्ट्रेज, अ, लगाई गई, इट्स कार्ट्रेज ऑफ विच, जिसको ग्रेस किया जाता था एनिमल फैट से। तो सबसे पहले ये जो चिंगारी थी ये इसी रीज़न से भड़क गई थी कि उनको ये जो कार्ट्रेज के ऊपर ग्रीस लगाया जाता एनिमल फैट से, उनको ये अपने दांतों से हटानी पड़ती थी। तो इसलिए इस पर जो वहाँ के, अ, सिपाही थे उनने उस पर ऑब्जेक्शन किया। उसके बाद नाइनटीन्थ मार्च 1857 एट बारकपुर एक सिपाही थे मंगल पांडे जिनका नाम था, उन्होंने जो थर्टी फोर्थ बंगाल नेटिव इन्फेंट्री से, अ, बिलोंग करते थे, उनने अपने एक ऑफिसर के ऊपर अटैक किया और इसी मंगल पांडे से ये रिवोल्ट ऑफ नाइन एटीन फिफ्टी सेवन शुरू होता है। सो एग्जाम में कभी-कभी पूछा जाता है कि 1857 का जो रिवोल्ट है ये सबसे पहले किसने शुरू किया था, तो ये शुरू किया था मंगल पांडे ने, जो बिलोंग करते थे thirty seven, thirty fourth Bengal native infantry से। तो ये था 1857 का इवेंट। अब हम आते हैं 1885 पे जो इंपॉर्टेंट Events हैं। सो 1885 में जो जो इंपॉर्टेंट Events ये आप नोट करते जाइए। एक तो इंडियन नेशनल कांग्रेस यहाँ बनी, it was formed in 1885 by A O Hume, जो एक रिटायर्ड सिविल सर्वेंट थे। Then first session Bombay में हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का under W C Banerjee in 1885, और इसमें 72 डेलीगेट्स ने अटेंड किया from all over the India. उसके बाद जो फर्स्ट टू डिकेड्स थे इंडियन नेशनल कांग्रेस थे, इसको डिस्क्राइब किया जाता है as the history of those moderate demands. वो लीडर्स जिनकी मॉडरेट डिमांड्स थी, जिनका सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस था ब्रिटिश जस्टिस के ऊपर और यहाँ की जेनरॉसिटी के ऊपर, इन्हीं का राज 1885 के बाद लगभग 20 साल तक रहा। मॉडरेट लीडर्स में कौन-कौन आते हैं, जैसे दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयब जी, गोपाल कृष्ण गोखले, सुंदरनाथ बनर्जी, आनंद मोहन बोस, then Lord Rudolf Churchill, और इसी टाइम पीरियड में Lord Rudolf Churchill he became the secretary of state for India. So ये नेक्स्ट इवेंट है। सो ये मॉडरेट लीडर्स, इनके आप नाम नोट कर लें, कभी-कभी पूछा जाता है आपको, ये नाम पूछे जाएंगे, इनमें से दो तीन नाम पूछे जाएंगे, इनमें से आपको बताया जाएगा कि इसमें मॉडरेट लीडर कौन है, एक्सट्रीमिस्ट कौन है, तो ये आपको नाम याद रखने हैं। तो ये थे इंपॉर्टेंट Events ड्यूरिंग 1885। इसमें जो लास्ट इवेंट है मैं यहाँ रिपीट कर रहा हूँ, लास्ट में थोड़ा सा कन्फ्यूजन हुआ कि इसी टाइम पीरियड में 1885 में लॉर्ड रोडोल्फ चर्चिल बने थे secretary of state for India. Now next event 1805। 1805 में पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ और ये किया था, इसकी अनाउंसमेंट की थी कर्जन ने। स्वदेशी मूवमेंट एटीन, 1905 में हुई। Then the movement had its origin in anti partition movement. ये जो स्वदेशी मूवमेंट शुरू हुई थी इसका ओरिजिन एंटी पार्टीशन मूवमेंट से हुआ था जो बंगाल में हुई थी, और इसमें Lal Bal and Pal and Aurobindo Ghosh they played an important role. उसके अलावा इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 1905 ही में स्वदेशी काल शुरू की, first at the Banaras session. Then 1905 ये जो, अ, यहाँ इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो बनारस सेशन था इसको प्रिजाइड किया था जी के गोखले ने, ये भी आप नोट कर लें। द नेक्स्ट 1906, 1906 के events, British India officially adopts Indian Standard Time. So Indian Standard Time British, Britishers ने अडॉप्ट किया था 1906 में। उसके बाद महात्मा गांधी ने कॉइन किया था term Satyagraha to characterise the non violence movement in South Africa. The next Muslim League found की गई थी at Dhaka by, uh, Aga Khan.
And Nawab Dhaka and Nawab Mohsinul Mulk. ये तीन नाम आपको याद रखने हैं जिन्होंने मुस्लिम लीग फाउंड की थी 1906 में। Then demand for Swaraj भी यहीं से उठी थी कलकत्ता सेशन में इन दिसंबर 1906। उसके बाद Indian National Congress under the leadership of Dadabhai Naoroji, Dadabhai Naoroji adopted Swaraj यानी सेल्फ गवर्नमेंट इन्होंने अडॉप्ट किया था as the goal of Indian people. So Dadabhai Naoroji की लीडरशिप में 1906 में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने स्वराज सेल्फ गवर्नमेंट इसको डिक्लेयर किया गया as their final goal of Indian people. Then next हो गया 1907 में कांग्रेस स्प्लिट हो गई at Surat session where Congress split into two parts. एक तो हो गए मॉडरेट्स और दूसरे हो गए एक्सट्रीमिस्ट। जैसे मैंने पहले ही आपको बोला था कि 1885 में कांग्रेस का रूल शुरू हुआ, 20 साल तक मॉडरेट्स का रूल रहा, बट 1907 में इसके दो हिस्से हो गए, moderates and extremist, due to the debate of the nature of Swadeshi movement. क्योंकि स्वदेशी मूवमेंट शुरू हुई थी उस वजह से कुछ एक्सट्रीमिस्ट जो थे यहाँ अलग हो गए। अब ये एक्सट्रीमिस्ट कौन थे इनके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। ये जो पीरियड था बिटवीन 1905 एंड 1920, इसको कहा जाता है पीरियड ऑफ एक्सट्रीमिस्ट। जो पिछले 20 साल हैं उनको कहा जाता था पीरियड ऑफ मॉडरेट्स और इस टाइम पीरियड को कहा जाता है पीरियड ऑफ एक्सट्रीमिस्ट। इसमें the extremist they were radical and militant in their approach, थोड़े स्ट्रिक्ट थे, मिलिटेंट टाइप की इनकी अप्रोच थी, रेडिकल अप्रोच थी as contrast to moderates. Moderates वो थोड़ा सा अंग्रेज़ों के लिए थोड़े से झुके हुए थे, उनके लिए थोड़ा सा उनका सॉफ्ट कॉर्नर था, इसलिए हेंस दे वर एक्सट्रीमिस्ट, इसलिए इनको एक्सट्रीमिस्ट को एक्सट्रीमिस्ट कहा जाता था या रेडिकल कहा जाता था। They considered the British as foreigner invader, इनको फॉरेन इन्वेडर ये कहते थे, who are to be given away by any means possible, जिनको किसी भी सूरत में बाहर से बाहर निकालना ही निकालना है अपनी कंट्री से। इसमें जो इंपॉर्टेंट लीडर्स थे एक्सट्रीमिस्ट के वो थे Bal Gangadhar Tilak, Bipin Chandra Pal and Lala Lajpat Rai. The trio was popularly known as Lal, Bal and Pal. तो ये है लाल, ये है बाल एंड ये है पाल, ये है इनकी इमेजेस। नेक्स्ट इवेंट 1808 में के कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स, खुदीराम बोस इसको एग्जीक्यूट किया गया। देन तिलक को भी सेंटेंस किया गया था टू 6 इयर्स इम्प्रिजनमेंट और on the charges of sedition. Then next 1909 Morley Minto reform और इंडियन काउंसिल एक्ट पास हुआ था, इसकी अनाउंसमेंट की गई। Lord Minto came to be known as the father of communal electorate और इस एक्ट की वजह से लॉर्ड मिंटो को फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट भी कहा जाने लगा। Then 1911 capital of India was shifted from Calcutta to Delhi, पीछे भी मैंने ये आपको कहा था। Then 1912 a bomb was thrown on Lord Hardinge, Lord Hardinge के ऊपर बम फेंका गया in Chandni Chowk Delhi by Ras Bihari Bose and Sachindra Sanyal.
Then 1913 Ghadar party बनाई गई और इसको बनाया था लाला हरदयाल ने। Then Taraknath Das and Sohan Singh Bhakna, इन तीन लोगों ने ये गदर पार्टी बनाई। हेडक्वार्टर इसका सैन फ्रांसिस्को था गदर पार्टी का। और ये जो नाम था Ghadar, it was taken from a weekly paper Ghadar. और ये गदर भी खुद कहाँ से आया था नाम, which had been started to commemorate the 1857 revolt. यानी ये जो मैगजीन बनाई गई थी ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को की याद में इसका ये मैगजीन शुरू की गई थी गदर मैगजीन, और इसी गदर मैगजीन के नाम पर ये गदर पार्टी भी बनाई गई। तो 1914 फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हुआ। Then 1815 में महात्मा गांधी वापस आ गए इंडिया में साउथ अफ्रीका से, returning of Mahatma Gandhi from South Africa. Then eighteen nineteen sixteen, nineteen sixteen के इंपॉर्टेंट इवेंट्स, गांधी जी ने साबरमती आश्रम बनाया at Ahmedabad. Home Rule League founded in July by Tilak in 1996, इसका जो हेडक्वार्टर था वो पूना में था और ये इंडियन होम रूल लीग था। तो ये इंडियन मतलब Indian Home Rule League of India था, इसको शुरू किया था तिलक ने इन जुलाई में होम रूल लीग को। और उसके अलावा एक और होम रूल लीग शुरू की गई थी, it was started by Annie Besant near Madras in September 1906 में। उसके बाद फाउंडेशन ऑफ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, इसकी फाउंडेशन हुई थी by Madan Mohan Malviya, Lucknow pact in Lucknow part in 1916। Then 1917 में महात्मा गांधी ने लॉन्च किया चंपारण सत्याग्रह। उसके बाद Montagu the secretary of state for India, उन्होंने डिक्लेयर किया दैट जो goal of British government in India था is the introduction of responsible government. Then 1918 important events क्या थे इस टाइम पीरियड में, first all India depressed class conference ये हेल्ड हुई थी इन 1918 में। Then Rowlatt यानी सडिशन कमेटी, इन्होंने सबमिट की थी अपनी रिपोर्ट और रावलेट बिल इंट्रोड्यूस किया गया था इन फरवरी 16 1919 में। और ये जो रावलेट एक्ट था इसके through the this gave unbridled powers to the government to arrest and imprison suspect without the trial. So Rowlatt Act ने गवर्नमेंट को अननेसेसरी पावर्स दी थी कि वो किसी भी पर्सन को अरेस्ट कर सकते हैं विदाउट ट्रायल, और इस एक्ट के थ्रू गवर्नमेंट को ये पावर्स दी गई to suspend the rights of habeas corpus. Next 1919 anti Rowlatt Satyagraha, इसके खिलाफ एक सत्याग्रह शुरू हुआ 1919 में बाय महात्मा गांधी कंपेन, और इन्होंने सेटअप किया था एक सत्याग्रह सभा on twenty fourth February 1919 at Bombay. Then Montagu Chelmsford reform और government of India act 1919, it was also announced in 1919। उसके अलावा और कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए थे 1919 में, जैसे जलियांवाला बाग ट्रेजिडी हुई थी, काफ़ी बड़ी ट्रेजिडी ये अभी भी मानी जाती है, जिसमें पीपल एजिटेट कर रहे थे over the arrest of Doctor Kitchlew, Doctor Satyapal on tenth April 1919। 10 अप्रैल 1919 को डॉक्टर किचलू और सत्यपाल के अरेस्ट पर ये कुछ लोग एजिटेट कर रहे थे जलियांवाला बाग में, और उस वक्त जो जनरल डायर थे उन्होंने लोगों के ऊपर फायर करने का ऑर्डर दिया और वहाँ हज़ारों लोग मारे गए। उसके बाद इस, इस इवेंट के खिलाफ एक हंटर कमीशन ब-, बिठाया गया, अपॉइंट किया गया टू एनक्वायर इट। ये आपको याद रखना है कि जलियांवाला बाग का जो इवेंट था उसको, उसकी इंक्वायरी के लिए जो, अ, कमीशन बिठाया गया था उसका नाम क्या था, तो हंटर कमीशन था, अपॉइंट किया गया था। उसके बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड भी इसी प्रोटेस्ट में अपना रिटर्न किया था। उसके बाद ठीक 21 साल के बाद नाइन मार्च थर्टीन नाइनटीन फोर्टी में उधम सिंह जो एक सरदार थे उन्होंने जनरल माइकल ओ डायर को किल किया, शॉट किया at a joint meeting at East India Association and the Central Asian Society at Caxton Hall London. So London जाकर उनको फिर ये इन्होंने अपना बदला लिया था उधम सिंह ने। Then important events in 1920, first meeting हुई थी All India Trade Union Congress की, अ, जो बम्बई में हुई थी और इसको प्रिजाइड किया था लाला लाजपत राय ने। देन खिलाफत मूवमेंट शुरू की गई थी 1920 में। सो खिलाफत मूवमेंट 1920 में हुई थी। अभी खिलाफत मूवमेंट के बारे में थोड़ा सा मैं आपको ओवरव्यू में बताना चाहूँगा। आपको पता है, अ, 1299 से एक ऑटोमन एम्पायर शुरू हुआ था, जो आप आजकल इर्तुगुल गाजी शायद बहुत सारे लोग देख रहे होंगे। जो इर्तुगुल का इर्तुगुल गाजी था उसका बेटा था उस्मान, उससे ये ऑटोमन एम्पायर शुरू होता है और ये ऑटोमन एम्पायर एट ट्वेल्व नाइन्टी नाइन से शुरू होता है और 1920 तक आगे जाकर ये चलता है। यानी उस्मान का आगे बेटा आया, फिर आगे पोता पड़पोता, इस तरीके से 1920 तक इनका ये राज रहा, ये ऑटोमन एम्पायर रहा। और 1920 में ये एम-, इस ब्रि-, इस खिलाफत मूवमेंट को ख़त्म किया गया। सो इसलिए ये जो खिलाफत मूवमेंट के ख़िलाफ़ इंडिया में भी बहुत सारे प्रोटेस्ट वगैरह हुए थे और मूवमेंट भी शुरू हुई थी। और इंडिया में ये जो टर्की में ये खिलाफत मूवमेंट, अ, खिलाफत तुर्की में जो ऑटोमन एम्पायर शुरू, अ, ख़त्म किया गया, इसके ख़िलाफ़ जो ये खिलाफत मूवमेंट इंडिया में शुरू हुई थी, ये शुरू की थी अली ब्रदर्स ने, मोहम्मद अली एंड शौकत अली ने, and started this movement. It was jointly led by खिला-, uh, Khilafat leaders and the Congress.
तो इसमें खिलाफत लीडर्स ने भी ज्वाइन किया और कांग्रेस ने भी इसमें ज्वाइन किया। Then next non cooperation movement 1920 में हुई थी। कांग्रेस ने पास किया था resolution in its Calcutta session in September 1920 में रिगार्डिंग नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। ये first mass based political movement थी अंडर गांधी जी और ये जो मूवमेंट थी it envisaged resignation of nominated officers and post in the local bodies. So बहुत सारे इंडियंस ने अपनी अपनी पोस्ट से रिजाइन भी किया था for this non cooperation movement. उसके बाद 1921 permanent advisory council of princes इसकी इनाग्रेशन की गई। Then council of state and legislative assembly इसकी भी इनाग्रेशन की गई। उसके बाद प्रिंस ऑफ वेल्स लेटर जिनको किंग एडवर्ड एट भी कहा जाता था वो इंडिया में अराइव हुए थे इन 1921 में। अपान हिज अराइवल बम्बई में वाइड स्प्रेड एजिटेशंस हुई and he was greeted with empty streets. तो ये जो एजिटेशन थी एक नॉन वायलेंट थी और लोगों ने इसमें बिल्कुल आ, इंडिया बंद रखा। उसके बाद next event T K Madhav Mohan met Mahatma Gandhi at Tirunelveli to discuss Vaikom Satyagraha struggle against untouchability in Hindu society. So T K Madhavan ये और महात्मा गांधी ये त्रिवोली में आपस में मिले और इन्होंने डिस्कस किया टू स्टार्ट अ वाइकम सत्याग्रह जो एक स्ट्रगल होगा against untouchability in Hindu society, क्योंकि हिंदू सोसाइटी में अभी भी अनटचेबिलिटी का बड़ा बहुत बड़ा मसला था। उसके बाद जो नेक्स्ट इवेंट था वो था 1922 में। इसमें बहुत सारे इवेंट्स हुए, जैसे चौरा चौरी इंसिडेंट हुआ which led to the suspension of non cooperation movement. Non cooperation movement ख़त्म करनी पड़ी चौरा चौरी इंसिडेंट की वजह से। अब ये चौरा चौरी इंसिडेंट के बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि ये क्या हुआ था। Actually Congress session at Allahabad in December twenty nineteen twenty one में इन्होंने डिसाइड किया था कि वो एक सिविल डिसोबीडियंस प्रोग्राम लॉन्च करेंगे and Gandhi ji was appointed its leader. उसके बाद जब ये अभी सिविल डिसोबीडियंस प्रोग्राम अभी लॉन्च भी नहीं किया गया था, सो कुछ लोग लोगों का जमघटा चोरा चोरी की तरफ गया। ये एक जगह का नाम है नियर गोरखपुर, और इनका क्लैश हुआ वहाँ पुलिस के साथ। और इसी टाइम पीरियड में, इसी असना में क्या हुआ कि जो लोग थे, जो जमघटा, जो मॉब था, इन्होंने वहाँ के एक पुलिस स्टेशन पर अटैक किया और पूरे पुलिस स्टेशन को पुलिस वालों के समेत जला दिया, जिसमें 22 पुलिस मैन भी जल गए थे पुलिस स्टेशन के समेत ऑन फिफ्थ फरवरी। और इस वजह से जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू की गई थी उसको सस्पेंड किया गया। देन 1922 में this compelled Gandhi ji to withdraw non cooperation movement. इस वजह से गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट उसको विड्रा कर दिया। उसके बाद second Moplah uprising, then Malabar coast in Kerala, ये भी हुई थी। देन विश्व भारती यूनिवर्सिटी ये स्टार्ट की गई थी बाय रविंद्रनाथ टैगोर इन तो ये थे कुछ important events of 1922। Then 1923 Swaraj Party founded by Motilal Nehru and others. उसके बाद 1925 में देशबंधु चटर्जी दास, इनकी डेथ हो गई थी। उसके बाद काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस, ये भी इसी टाइम पीरियड में हुआ। काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस भी हुआ था बाय रिवोल्यूशनरीज। अब ये काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस क्या है? ये एक ट्रेन रॉबरी थी जो आ, हुई थी काकोरी एंड लखनऊ के बिटवीन, यानी एक ट्रेन को रॉब किया गया था ऑन नाइन्थ अगस्त नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में during the Indian independence movement against the British Raj. और ये जो रॉबरी थी it was organised by Hindustan Republican Association और इसको काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस कहा जाता था। Then next 1927, 1927 में इंपॉर्टेंट इवेंट, एक तो साइमन कमीशन इसी टाइम पीरियड में अपॉइंट किया गया। ये it was constituted by John Simon to revive the political situation in India. India की पॉलिटिकल सिचुएशन को रिवाइव करने के लिए अपॉइंट किया गया था Simon Commission. Indian leaders opposed the commission and there were no Indians in it, क्योंकि इसमें कोई इंडियन नहीं था इसलिए इसकी अपोजिशन की गई और नारा दिया गया Simon go back. Then government ने बहुत ब्रूटल रिप्रेशन किया इसके खिलाफ एट लाहौर, और लाला लाजपत राय इसमें काफ़ी बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हुए इसी इवेंट के दौरान लाठी चार्ज में, और बाद में उनकी इसी वजह से डेथ भी हो गई। Then next event 1928 Nehru report constitute की गई, constituted a committee. Nehru report constituted a committee under the chairmanship of Motilal Nehru to form the new constitution of India. यानी एक नेहरू रिपोर्ट कमेटी बनाई गई under the chairmanship of Motilal Nehru for a new constitution of India. The 1929 all parties Muslim conference formulate की गई थी। उन्होंने फार्मुलेट किया था एक 14 पॉइंट्स का under the leadership of Jinnah. Then Bhagat Singh, Batukeshwar Dutt drop a bomb in Central Legislative Assembly. So इन्होंने एक बम ड्रॉप किया था to protest against the public safety bill. उसके बाद Jatin Das, he died in jail after 64 days of fast. Then Lord Irwin, उन्होंने अनाउंसमेंट की थी that goal of British policy in India was grant of dominion status. तो ये भी 1929 में लॉर्ड इरविन ने ये अनाउंसमेंट की थी कि इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दिया जाएगा। Then Lahore session of Congress under Jawaharlal Nehru, इन्होंने अडॉप्ट किया गोल ऑफ कंप्लीट इंडिपेंडेंस यानी पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज इन्होंने अपना गोल डिक्लेयर किया इन 1929 इन लाहौर Session of Congress under Jawaharlal Nehru. ये इंपॉर्टेंट Events हैं उन्नीस सौ उनतीस के। Then 1930, 1930 Jawaharlal Nehru उन्होंने ट्राई कलर होस्ट किया on the bank of Ravi in Lahore. Then first independence day भी ऑब्जर्व किया गया था 1930 को, यानी फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे ये ऑब्जर्व किया गया था ऑन 26 जनवरी 1930, और इसी की याद में आज 26 जनवरी मनाया जाता है। Working committee of Indian National Congress meet at Sabarmati, और इन्होंने they pass the civil disobedience movement with his epic Dandi March. So this civil disobedience movement ये भी पास हुआ था और एक दांडी मार्च भी शुरू किया गया। Then Mahatma Gandhi ने ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च की थी विद दांडी मार्च। उसके बाद फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी इसी टाइम पीरियड में शुरू हुई थी 1930 में, जो लंदन में शुरू हुई थी to consider the report of Simon Commission for the future constitutional setup in India. So first round table conference भी 1930 में हुई थी। हाउएवर इस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी इसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस का कोई प्रोमिनेंट लीडर इसमें नहीं रहा, उसमें अटेंड नहीं किया, और अब business leader from the Indian participate, यानी किसी ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया। Most of them were lodged into jails, यानी इनको ज़्यादातर ये उस टाइम पीरियड में जेल में ही इनको भर दिया गया था for their participation in civil disobedience movement. तो जो कांग्रेस के जो बड़े बड़े लीडर्स थे उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था, इसलिए उनको जेलों में भर दिया गया था। तो इसलिए जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी इसमें लगभग किसी ने भी अटेंड नहीं किया। Then 1931 Gandhi Irwin pact sign किया गया। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट इसी टाइम पीरियड में सस्पेंड किया गया। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु उनको एग्जीक्यूट किया गया in Lahore case. Then second round table conference हुई थी 1931 में। Begins Mahatma Gandhi arrives in London to attend it, तो इसमें महात्मा गांधी ने अटेंड किया था। उसके बाद जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी सेवन सितंबर 1931 में ये शुरू हुई थी। Gandhi represented Indian National Congress and Sarojini Naidu represented Indian women. So Congress की तरफ से गांधी जी ने इसमें रिप्रेजेंट किया और जो वुमेन थी उनकी तरफ से सरोजनी नायडू ने रिप्रेजेंट किया। Then Madan Mohan Malviya, then Ghanshyam Das Birla, Mohammad Iqbal, Sir Mirza Ismail Diwan of Mysore, S K Dutt and Sir Syed Ali Imran, they were the other people जिन्होंने ये कॉन्फ्रेंस अटेंड की 1931 वाली। Then next event of 1932, British Prime Minister Ramsay MacDonald, उन्होंने कम्युनल अवार्ड इसकी अनाउंसमेंट की, जिसके थ्रू एक सेपरेट इलेक्टोरेट बनाया गया हरिजन्स के लिए to get a reserved seat in place of separate electorate.
और इसी के खिलाफ गांधी जी ने एक फास्ट शुरू किया था, फास्ट अन टू डेथ। उसके बाद पूना पैक्ट साइन किया गया जिसमें Harijans get reserve seat in place of separate electorate. तो उसके बाद रिजर्व एक सीट ही हरिजन्स के लिए रिजर्व की गई instead of separate electorates. Next third round table conference इसी टाइम पीरियड में शुरू हुई एट लंदन। और ये जो थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी सेवनटीन्थ नवंबर 1932 से ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर 1932 तक चली। It was not attended by Indian National Congress and Gandhi. और एक और इम्पॉर्टेंट uh, इसमें आपको याद रखना है रिगार्डिंग ये जो थ्री राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज हुई थी, इसमें Ambedkar and Tej Bahadur Sapru attended all the three round table conferences. कभी कभी ये पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा लीडर है जिसने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज अटेंड की थी, तो वो थे Ambedkar and Tej Bahadur Sapru. Then next demand for Pakistan, एक इंपॉर्टेंट इवेंट 1930 में इसकी शुरुआत हुई थी और इकबाल ने सबसे पहले सजेस्ट किया था North West provinces and Kashmir should be made Muslim states within the federation. So सबसे पहले ये जो पाकिस्तान की बात की थी ये इकबाल ने की थी और उसने कहा था कि नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस और कश्मीर को एक अलहदा मुस्लिम स्टेट बनाया जाना चाहिए। देन चौधरी रहमत अली, इन्होंने टर्म पाकिस्तान दी थी 1933। तो ये जो पाकिस्तान टर्म थी ये दी थी चौधरी रहमत अली ने 1933 में। Then Muslim League first passed the proposal of separate Pakistan in its Lahore session 1940। तो 1914 में मुस्लिम लीग ने लाहौर सेशन में सेपरेट पाकिस्तान का प्रपोजल पास किया और इसको जिन्ना ने it called Jinnah's two nation theory, तो इसको टू नेशन थ्योरी भी कहा जाता है। सो ये आपको याद रखना है कि जो जिन्ना की टू नेशन थ्योरी थी ये पास की गई थी लाहौर सेशन में इन 1940 में और इसको ड्राफ्ट किया था सिकंदर हयात खान ने, moved by Fazal Haq and seconded by Khaliquzzaman. Then in 1943 Karachi session हुआ of Muslim League and adopted the slogan divide and quit. तो ये डिवाइड एंड क्विट ये अडॉप्ट किया था स्लोगन दिसंबर 93 में कराची सेशन में मुस्लिम लीग ने। Then next 1935 government of India act ये पास किया गया था। 1937 election held in India under the act of 1935 और उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस उन्होंने मिनिस्टर बनाए इन सेवन प्रोविंसेस। 1938 में हरिपुरम सेशन हुआ इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जहां Subhash Chandra Bose elected the Congress president. 1939 Tripura session हुआ इंडियन नेशनल कांग्रेस का, सुभाष चंद्र बोस ने रिजाइन किया from the presidentship of Indian National Congress in 1939। उसके बाद इसी टाइम पीरियड में सेकंड वर्ल्ड वार भी शुरू हुआ। देन कांग्रेस मिनिस्ट्रीज उन्होंने रिजाइन किया था against the war policy of British government. So ये जो 1939 में सेकंड वर्ल्ड वार हुआ तो इसमें जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उनकी जो पॉलिसीज़ थी इस वार को लेकर ठीक पॉलिसीज़ नहीं थी, इसलिए कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ ने यहाँ रिज़ाइन किया। देन मुस्लिम लीग, इन उन्होंने ऑब्जर्व किया इस resignation of the Congress ministries को as a deliverance day. So Muslim League ने ये जो रिज़ाइन किया था वेरियस मिनिस्टर्स ने, तो उनको इन्होंने कहा deliverance day, as a deliverance day इसको ऑब्जर्व किया। Then next 1940 Lahore session of Muslim League passes the Pakistan resolution. उसके बाद वाइसराय लिनलिथगो, इन्होंने अगस्त ऑफर इसी टाइम पीरियड में अनाउंसमेंट की और इस अगस्त ऑफर में क्या कुछ था ये आपको थोड़ा सा नोट करना है। एक तो उन्होंने ऑफर किया था dominion status in unspecified future, यानी अटॉनमी जिसको कहा जाता है, अटॉनमी अंडर ब्रिटिश रूल, तो इस ये इन्होंने कहा था डोमिनियन स्टेटस। उसके बाद a post war body to enact constitution. उसके बाद governor general to expand governor general's executive council, जिसमें फुल वेटेज दी जाएगी टू माइनॉरिटीज़ ओपिनियन। उसके बाद इस अगस्त ऑफर को इंडियन नेशनल कांग्रेस ने रिजेक्ट किया था, बट इसको मुस्लिम लीग ने एक्सेप्ट किया और Congress launches individual satyagraha movement. So 1940 में कांग्रेस ने एक इंडिविजुअल सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च किया। Then 1941 death of Rabindranath Tagore, then Subhash Chandra Bose वो भी एस्केप हुए from India to Germany. Then 1942 में Churchill announces Cripps mission. The Cripps mission ये क्या था कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी with a view to get cooperation from Indians in the Second World War sent Stafford Cripps to settle terms with Indian leaders. यानी सेकंड वर्ल्ड वार हो रहा था और इंडियंस को इसमें कोऑपरेट करने के लिए एक स्टेफर्ड क्रिप्स मिशन सेंड किया गया था इंडिया में, और इसमें इसके ये जो क्रिप्स मिशन था इसके थ्रू इंडिया को ऑफर किया गया dominion status to be granted after war. अगर यानी अगर आप लोगों ने हमारे साथ कोऑपरेट किया इस वर्ल्ड वार सेकंड में तो हम आपको डोमिनियन स्टेटस देंगे, बट कांग्रेस ने इसको रिजेक्ट किया और गा, गांधी जी ने इसको टर्म किया था as a post dated cheque on a crashing bank. उसके बाद जो क्रिप्स मिशन था it was rejected by Congress. Then 1942 में क्विट इंडिया रेजोल्यूशन पास किया गया by Bombay session of All India Congress Committee, जो which led to the start of historical civil disobedience movement across India. तो क्विट इंडिया रेजोल्यूशन भी बम्बई सेशन में ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने पास किया और इस वजह से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट पूरे हिंदुस्तान में शुरू हुआ। देन जवाहरलाल नेहरू की जो बेटी थी इंदिरा गांधी, उन्होंने एक पारसी लायर से शादी की थी जिसका नाम फिरोज गांधी था, against her father's wishes. Then Indian leader Mohan दास गांधी, जिसमें इंडियन लीडर्स जिसमें मोहनदास करमचंद गांधी, उनको अरेस्ट किया गया था in Bombay by British forces in 1942। Then ये जो न्यूली मैरिड कपल था इंदिरा गांधी एंड फिरोज गांधी, इनको भी अरेस्ट किया गया था for their participation in Quit India Movement. Then hurricane and flooding हुई बम्बई में, जिसमें चालीस हज़ार लोग की डेथ हो गई। उसके बाद Indian National Army was formed by Indian nationalist Mohan Singh. So Mohan Singh इन्होंने एक इंडियन नेशनलिस्ट पार्टी बनाई जिसका नाम इंडियन नेशनल आर्मी था in South East Asia during World War Second. Then 1943 Karachi session of Muslim League ये हुआ था और इन्होंने अडॉप्ट किया था slogan divide and quit. Then Japanese इन्होंने अटैक किया पोर्ट ऑफ कलकत्ता पे। Khushal Kanwar Indian National Congress president of Golaghat, ये फर्स्ट मार्टियर थे इस क्विट इंडिया मूवमेंट के और इनको 1943 में शहीद किया गया था। 1944 Wavell calls for Shimla conference, किस लिए? ताकि इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स की एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाई जाए इन 1944। Then 1946 जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर एटली थे उन्होंने एक कैबिनेट मिशन इसकी अनाउंसमेंट की और वावल ने नेहरू को इनवाइट किया to form an to form an interim government. Then first session of Constituent Assembly भी 1946 में हुई। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली that means जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाना था तो उसके लिए जो फर्स्ट सेशन हुआ था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का 1946 में हुआ था। And Nehru elected leader of the Congress party. Then Constituent Assembly for India meet for the first time in 1946। उसके बाद अब 1947, तो इसमें इंपॉर्टेंट Events, एक तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर एटली इन्होंने डिक्लेयर किया कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो जून 1948 से पहले पहले हिंदुस्तान को छोड़ देगी। लॉर्ड माउंटबेटन जो लास्ट वाइसराय थे and governor general of India भी थे, उनको एज ए गवर्नर जनरल बनाया गया। जैसे मैंने पीछे भी कहा था कि वाई ये जो लॉर्ड माउंटबेटन थे ये लास्ट वाइसराय थे and first governor general of India थे, तो इनको first governor general of independent India भी बनाया गया। Then Mountbatten plan for partition of India, इसकी भी अनाउंसमेंट की गई। माउंटबेटन प्लान जिसके थ्रू इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड किया गया। इंडिया इंडियन इंडिपेंडेंस बिल इसको इंट्रोड्यूस किया गया था in the House of Commons और इसको पास भी किया गया by British Parliament on July 18 1947। उसके बाद एक वार हो जाती है इंडिया और पाकिस्तान के बिटवीन ऑन कश्मीर।
जहां पाकिस्तान कश्मीर के ऊपर अटैक करता है और जम्मू एंड कश्मीर के कुछ हिस्से पर कब्जा भी करता है। देन जूनागढ़ इन्होंने ज्वाइन किया इंडिया को। एयर इंडिया ये इंटरनेशनल हो गया। इंडियन गॉड्स इंडिपेंडेंस 1947 और Jawaharlal Nehru he became the first prime minister of India और उन्होंने एक इंडियन ट्राई कलर यानी हिंदुस्तान का झंडा लहराया on Red Fort, symbolically marking the end of British colonial rule. उसके बाद इंडिया आज़ाद हो गया, अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना और ब्रिटिश राज यहाँ से ख़त्म हो गया। सो, ये जो अबाउट टाइम लाइन है इंडियन Freedom Movement के, ये थे 1857 टू 1947। तो आई थिंक ये सारे इंपॉर्टेंट Events हैं, इन्हीं Events के ऊपर क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स में सोशल मीडिया में इस वीडियो को शेयर भी करें अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो। तो ये था कंप्लीट एनालिसिस इस वीडियो का। Okay, thanks, best of luck and as always God bless you all.